हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और बिल्कुल झटपट बन जाने वाली रेसिपी। आपको बेहद ही पसंद आएगी और जिन बच्चों को सब्जियाँ खाना पसंद नहीं ना, उनको भी बहुत पसंद आएगी। उनको पता भी नहीं चलेगा कि इसमें सारी वेजीज डाल रखी है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ आधा कप सूजी ली है, जो नाप वाले सारे कप आते हैं ना, वो आधा कप मैंने सूजी ली है। उसी साइज़ से आधा कप मैंने यहाँ बेसन लिया है। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनने वाला है गाइस, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर ही देखिएगा। ये देखिए आधा कप मैंने दही ले लिया, ये घर का बनाया हुआ दही है, खट्टा बिल्कुल भी नहीं है। और इसी कप से मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ, मतलब कि इसी कप से सारा मेजरमेंट करना है। और इनको सबको हम कर देंगे बिल्कुल अच्छे से मिक्स और ढक कर पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। ये देखिए पाँच से दस मिनट बाद मैं चेक करती हूँ, सूजी बिल्कुल अच्छे से हमारी फूल चुकी है और इस तरह की बैटर की कंसिस्टेंसी इसकी हो चुकी है। अब कुछ सब्जियाँ इसमें डालेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ प्याज डाला है बिल्कुल बारीक चॉप करके, शिमला मिर्च बारीक चॉप करके डालेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पत्ता गोभी ली है जिसको ग्रेट कर लिया था, और गाजर को भी बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। साथ ही मैंने यहाँ टमाटर को बारीक चॉप कर लिया है, हरी मिर्च डालेंगे और साथ ही मैंने डाला है लहसुन का पेस्ट। आपको जो जो सब्जियाँ पसंद है सारी सब्जियाँ इसमें डाल दीजिएगा और जो सी पसंद नहीं है उसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब कुछ मसाले डालेंगे, जैसे मैंने नमक, ब्लैक पेपर पाउडर और हल्दी डाला है। ज़्यादा मसाले इसमें हम नहीं डालेंगे क्योंकि सुबह का नाश्ता है तो थोड़ा हेल्दी ही इसे बनाएंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसमें जाएगा इनो फ्रूट साल्ट। अगर आपके पास ये नहीं है तो एक पिंच जितना आप बेकिंग सोडा इसमें डाल सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा सा पानी इसके ऊपर हम डाल देंगे ताकि अच्छे से ये फर्मेंट हो जाए और अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर देंगे इसे। अब मैंने एक पैन लिया है, गैस पे चढ़ा दिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें घी डाला है, आप ऑयल भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच जितना मस्टर्ड सीड इसमें डालेंगे, राई जिसको बोलते हैं, और करी लीव्स को भी मैंने थोड़ा सा चॉप करके इसमें डाल दिया है और पूरे पैन में इसको फैला देंगे। अब जो बैटर है इसमें हम डाल देंगे। इस बैटर से हमारे इसी तरह के दो नाश्ते बनकर तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए अच्छे से इसे सेट करके ढक के पकाएंगे। बिल्कुल दो से तीन मिनट बाद देखना ऊपर की जो परत है बिल्कुल सूख चुकी है और ऐसे हिलाएंगे ना नीचे से क्रिस्पी थोड़ी आवाज़ आएगी। तो एक प्लेट लेके ऐसे बिल्कुल धीरे से पलट देंगे, बिल्कुल ईजिली ये निकल जाता है। और दोबारा से हम घी से थोड़ा सा नीचे से ग्रीस करेंगे और नाश्ते को इसके अंदर डाल देंगे। बहुत ही ईजिली ऐसे पलटा जाता है। एक से दो मिनट तक इसे पकाएंगे। बहुत ही क्रिस्पी कलर इसके ऊपर आ चुका है। इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। बहुत ही अमेजिंग नाश्ता है गाइज, इसे आप ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा। साथ ही बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही कम ऑयल का बना है। और ये देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ, बिल्कुल अंदर तक ये पका हुआ है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, बहुत टेस्टी है। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.